बॉर्णिंग एब्रीवन वेल्कम बेक टो माई चैनल मैं आज बना रही हूं दाल कचीला मैं आपको दिखाती हूं मैंने पहले बिलकुल दाल काही डाल ना चाहा है इसमें कड़ाई में तो यह चिपक रहा है तो इसको जो यह चिपक है नहीं इसके लिए मापको एक विदी तो अभी मैंने इस दाल में ओवर्नाइट शोक करी गई दाल ली है उड़द और मॉंग की छिलके वाली उड़द और प्लेन मॉंग तो मैंने सोचा था कि यह आसानी से उठाएगा लेकिन इसको पकाने में काफी टाइम लग रहा है और यह इजीली उठ भी नी रहा है तो अब मैंने साफ करके अब मैं इसमें डाल दूँगी और जल्दी बनाने के लिए मैं सोच रही थी लेकिन इप हो टाइम ले रहा है तो इसमें मैंने नमाक मिर्च और गरम मसाला डाला है आप इसमें जो भी खाते हों तेज मिर्च नमक अपने नुसार कर सकते हैं तो यह तो इसमें मैं अब एक डाल के आपको दिखाती हूं कैसे अच्छी से बन गया तो है अज तो मैं ऐसे ही बनाऊंगी लेकिन अगर आपको कोई आता है कि आप खाली दाल से बना सकते हैं तो मुझे कमेंट कर जरूर बताएं कि किसे टाइम इसको भी होना कितने टाइम इसको करने के लिए क्योंकि यह जो है मैं सोच रही थी ऐसे यह दाल उठाएगी ऐसे ही कड़ाई से लेकिन बिल्कुछ बंग जाती है इसे बनाएं और अगर आप खाते हैं तो एक से बना सकते है तो एक डाल के इस तरह से बिल्कुल पतला और करारा बन गया है तो यह जल्दी की जैसे ही मने बनाना जाया था लेकिन डाल से कभी भी नहीं बन सकता उसमें फिर मैंने डाला थोड़ा पेसान और एग डाला है और उसको पांच मेट रखा यह थिर फ्यटने के बाद और फटा पट डाल के पांच सेकेंड नम अलट पलट कर सकते हैं तो जल्दी पक जाता है तो जल्दी बनाने के लिए उसमें एग डाल लो, जो लोग खाते हैं, और जो एग नहीं खाते हैं, वो जोड़ा अगर है तो जबही इसको बना सकते हैं, और अब मैं तोरी की मैंने सब्जी बनाई है, और, चीले का, ब्रेक फॉस्ट बनाया है और अब शाम में मैं बना रही हूं विवकुल पनीर लोंगी और उसको हलके से रोस्ट करूँगी और उसमें ऐसे ही ग्रीन धनीय वाली चट्नी का फ्लेवर डालूँगी और उसको थोड़ा सा टमाटरों के साथ रोस्ट करूँगी और बस यही सब्जी है क्योंकि ग्रेवी अगर पनीर की कोई सब्जी बनाते हैं तो उसमें हमें बहुत मसाले और तेल वगरा सब डालना पड़ता है तो पनीर की सारी पोस्टिक ना समें खताम हो जाती है वो टेस्टी टेस्टी रहती है पोस्टिक का इतनी नहीं रहती जब उसमें बरावर के तेल और मसाले नहीं जाते हैं तो अब मैं आपके साथ जो बनाऊंगी उसको शेर करोंगी तो इंस्टेंट पनीर बनाने के लिए मैं इसमें एक चमज गी डाला थोड़ा से जीरा तो आज मैं कई किलो लोकी से सारी सब्जिया बनाने वाली हो आपको दिखा रहीं बहुत सार ये लोकी हैं य और ये जब गल जाएगा उसको ठंडा करके मिक्सी में स्टी ग्रेवी बना लोगी और इसमें अब मैं कॉफ्त बनाने के विए क्या-क्या डालती हूं आपके साथ ये आपके साथ ये अ है और माल किट से थोड़ा समाल लिया है दोगा-पूजा के लिए अब रात्री के सुब कामना है सबको और अब में ब्रक सुरू करने जा रही हूं और मैं पूरा दिन आपके साथ शेयर करूंगे तो अभी मैंने बस चाय पिये और मैं क्या-का बनाती है आपके साथ शेयर करूंगे और मजे भी बच्चों के लिए तोबड़ा कुछ बनाना अब अब तयारी करने चलती है कि तो अभी मैंने साभी बगवान जी को इसमें टांट्री के पानी में चुछ पीतल के फेयर को ताम फेयर टाल के रग दिये और इनको साप करके करने के मंदिर में लगाता हूं नवरात्री की सुभारा मभम करते हैं, मेरा मंदिर लग चुका है, मैं नई तस्वीर स्थापित करिए, और मंदिर मेरा सज चुका है, अब मैं पूजा करने के तेहरी कर रही हूं, नवरात्री सब को बहुत-बहुत मुबारक हो, कर दो नवरात्री से और में पूला कर रही हो, आज पहला ब्रत है और मेरी पूजा संपन हुई है अब मैं आड़ बहुत टाइम लग जाता है मंदिर लगाने में और पूजा करने में सेकेंड डे से तो नियमित बन जाता है तो आड़ मैंने मंदिर लगाया है और अभी पूजा समाप्त करिये तो अब मैं आपको अपना मंदिर में कैसे मैंने भगवान जी स्तापित करे हैं हर नौरात्रे में मैं ऐसे ही करती हूँ तो यहां पर अगनी लोंग चड़ाते हैं इसमें और आज ब्रस पतकब रहते हैं तो मैं पूरी तरह से बांज दीपक के साथ पूजा करती हूँ मैंने आपको कई बार बताया हुआ अपने मंबिर में और यह सब मैंने पहुच के मैंने और त्यागी जीने दोनों ने यह सब पहुच के भगवान जी स्तापित करें हैं इसको लगाने में मन तो भूद लगता लेकिन टाइम भूद लग जाता है लेकिन कोई बात ने सुरद्धा के साथ करना चाहिए ये ब्रत त आ के माता अरानी सब्की त livres अमें चल्ति नो के चैने में मेरे पूजाा संपनु लिए सेरा वाले माता कीचेcida अरो पूजा को आप्त यह तो मैं शाम में क्या बनाऊँगा दोगे आपके साथ के साहँ करती है मैंने मनगवाया रखॉम एक स्वारतिक साया और अ Venue के शागती अभा स्वार्षा मिर्शा अगया हूं यह वितरारा है Gregory waas कि इसी कि बहुत सूदर चुननी हैं तब को मैं वहटीप्यारा व कि जैसा दिखना है में चोन पर यह पिसा ही बियुक्त प्रीजी नेबलु में युए जीवा फैसनी श्टॉर से है तब अच्छा जैसा है दिखर रहा है वैसाई कपड़ा पहले भी था और ऐसा ही निकला है अब मैं बना रही हूं साबुदाना की खिचडी यह काफी सारा साबुदाना है मैंने तीन-चार घंटे पहले भी गो दिया था कायर में कट करके मैंने आलू लिये इसको मैंने पहले फ्राइ कलिया थोड़ा सा नमक डाल यह है कुछ पनीर य अब भी ब्रत में खाने के लिए तो इससे मैं भी साबुदाना की चटा कितार खिचडी बनाने जा रही हूं थोड़ा सा घी और जीरा डालके मैंने टमाटने डाले मिनको थोड़ा ग्रेवी टाइप होने दूंगी पनीर फ्राइ का चुकियों आलू प्राइ का जुकियों साबुदाना से खिचडी टमाटर हरी मिर्च की चट्नी और थोड़ा दही यह मारा शाम का खाना है और एक बार बना के देखी मैंने कई बार रैसीपी डाल चुकियों साबुदाना के खिचडी की एक बार बनाईए ब्रत में भी खा सकते हैं इसको जैसे आप नास्ते में भ सकते हैं बहुत ही जल्दी बनने वाली है और बहुत ही टेस्टी जी तो नवराती स्पेसल फर्स्ट डे के ब्लोग के साथ ही हमें करने जा रही हूं एंड और नेक्स ब्लोग तक के लिए बाबाई